नमस्कार दोस्तों, आज का ये video Citibank reward credit card का होगा और Citibank के सभी क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने का होगा। अगर आप भी ज़्यादा कैशबैक के साथ ऑनलाइन ऑफलाइन खरीद पर बड़ी बचत करना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ हर छोटी बड़ी खरीद पर ज़्यादा कैशबैक और ज़्यादा रिवॉर्ड पॉइंट अर्न करने का मौका मिलता है। इस क्रेडिट कार्ड के feature and benefit, fee and charges और एलिजिबिलिटी को जानने के बाद हम इस कार्ड को पूरे प्रोसेस के साथ अप्लाई करेंगे। फिर इसके कुछ सवाल, जैसे इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए किस तरह के डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है, इसे कम सैलरीड वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, या इसे अप्लाई करने के लिए Citibank में खाता होना जरूरी है क्या। इसके अलावा इस क्रेडिट कार्ड को ज्वाइन करते ही आपको लगभग 1500 से 2000 का Welcome Benefits मिलता है, क्या आपको पता है? So stay tuned till the end of the video for full detail and also subscribe this channel. सबसे पहले एक मर्तबा इस कार्ड को देखें, बिल्कुल दिल जीतने वाला कलर लग रहा है, जहां चिप की सिक्योरिटी और एनएफसी मिल जाता है और ऐसा करने से Citibank कहता है कि हम अपने कस्टमर को सुरक्षा प्रदान करते हैं। अब आइए बढ़ते हैं हम Welcome Benefits की ओर कि इस कार्ड को ज्वाइन करते ही हमें कितने तरह के Welcome Benefits देखने को मिलता है। इसमें सबसे पहला बेनिफिट होगा इस कार्ड को ज्वाइन करते ही 1500 का reward पॉइंट। इसके लिए आपको करना क्या होगा कि 30 दिनों के भीतर भीतर इस कार्ड से कुछ पैसे ट्रांजैक्शन करने होंगे। इसके अलावा 1000 का reward point bonus के तौर पर भी आप पा सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या होगा कि 1000 का ट्रांजैक्शन नहीं, यहाँ खर्च करना होगा। 1000 का खर्च 60 दिनों के भीतर जब आप इस कार्ड से कर देते हैं तो 1000 का बोनस पॉइंट आपको मिलता है। ये तो था welcome benefit, जहां इस कार्ड को ज्वाइन करते ही हमें 2500 का बेनिफिट हो जाता है। And come to the next benefit, reward point. Departmental store और अपैरल, इन दोनों पे ट्रांजैक्शन करने पे ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों ट्रांजैक्शन करने पर एक सौ पच्चीस रुपये ट्रांजैक्ट करने पर 10 reward पॉइंट मिलता है और इसी तरह आगे बढ़ता चला जाता है। फिर अदर कैटेगरीज पर एक सौ पच्चीस रुपये स्पेंड करने पर एक reward पॉइंट मिलता है और इसमें भी इसी तरह आगे बढ़ता चला जाता है। दोस्तों, जो एक क्रेडिट कार्ड के उपभोक्ताओं के लिए थोड़ा सा कम है। इस क्रेडिट कार्ड के कुछ और Benefits को जानेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं इस कार्ड को अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस आपको दिखाऊंगा, सो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें। नेक्स्ट माइलस्टोन बेनिफिट, अगर आप चाहेंगे तो 300 का प्लस बोनस पॉइंट हर महीने आप इस कार्ड से अर्न कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा कि 30,000 का खर्च इस कार्ड से करना होगा, तभी इस ऑफर के लिए आप एलिजिबल हो पाएंगे। Our next benefit is fuel benefit. Citibank reward card में जमा इतने पॉइंट को आप IndianOil के किसी भी पेट्रोल पंप पर एक एसएमएस के माध्यम से आराम से निकाल सकते हैं। वहीं हर पॉइंट का कीमत 0.25 पैसा होगा, लेकिन आप एक बार में 250 पॉइंट्स को ही रिडीम कर सकते हैं। आपको पता होना चाहिए कि उसी reward पॉइंट का अलग-अलग कैटेगरीज पर अलग-अलग वैल्यू मिलता है।
जैसे अगर आपको इंडियन पेट्रोल पंप पे फ्यूल लेना हो तो वहाँ एक reward point का कीमत 0.25 पैसा होता है। अगर आपको इसके पार्टनर स्टोर के साथ शॉपिंग करना हो और इस पॉइंट के मजे लेने हो तो वहाँ एक पॉइंट का कीमत 0.30 पैसा होता है और यहाँ भी आप 250 reward point एक बार में रिडीम कर सकते हैं। एंड यहाँ पे भी 20% का डाइनिंग बेनिफिट आपको मिलेगा, बशर्ते वो सारा रेस्टोरेंट इसका पार्टनर रेस्टोरेंट होना चाहिए। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, Citibank reward credit card के फी एंड चार्जेस पर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ ज्वाइनिंग फी का कोई लफड़ा नहीं है, इट मीन्स ज्वाइनिंग फी आपका नहीं लगेगा, वो बिल्कुल ऑफ है, और लगेगा भी तो वो है एनुअल फी, उसे भी वेव ऑफ करा दिया जाएगा, बशर्ते उसके लिए तीस हजार पर ईयर एटलीस्ट, वो कम है, ज़्यादा तो है नहीं, तीस हजार पर ईयर इस कार्ड से खर्च करने होंगे, तब वो अमाउंट आपका वेव ऑफ कर दिया जाएगा नेक्स्ट ईयर से। आइए अब हम समझते हैं कि कौन-कौन से एक्स्ट्रा चार्जेस इस कार्ड के लिए हमें पे करने होते हैं। तो इस कार्ड के लिए हमें सबसे पहला कैश पेमेंट फी और दूसरा लेट पेमेंट फी पे करना होता है। लेकिन अगर लेट पेमेंट फी की बात करें तो वो 2000 से नीचे वालों के लिए एप्लीकेबल नहीं होता है। 2000 से ऊपर जैसे ही आप बढ़ते चले जाएंगे, जैसे 2000 से 7500 तक 600 रुपये का लेट पेमेंट फी और इसी तरह आगे बढ़ता चला जाता है। पर यहाँ पेमेंट सिर्फ लेट जमा करने या नहीं जमा करने की बात नहीं है। लेट पेमेंट फी तो एक नॉर्मल सा इशू है, लेकिन उसके अलावा बैंक वाला आपका सिविल स्कोर खराब कर देता है, जिसके कारण आपको बैंक संबंधित या फाइनेंशियल संबंधित कई ऐसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। जैसे आपका कार्ड लिमिट धीरे-धीरे कम हो सकता है, हो सके आपका कार्ड बंद भी हो जाए, या आपके सिविल स्कोर के कारण अदर बैंक वाले आप पे भरोसा ना करे। ऐसे फाइनेंशियल केसेस में बहुत से ऐसा केस देखने को मिलता है। इसी तरह से इसके कुछ और एक्स्ट्रा चार्जेज हैं जिसे हमने डिस्क्रिप्शन में नोट कर दिया है, आप वहां से जाकर इसे पढ़ सकते हैं। आइए अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, कि किस तरह के क्राइटेरिया को फुलफिल करके हमारा कार्ड बन सकता है। अगर सैलरीड वालों की बात करें तो उनका उम्र 18 से लेकर 70 तक होना चाहिए और उनके पास आइडेंटिटी और एड्रेस के साथ साथ 2 मंथ का सैलरी स्लिप होना चाहिए जो लेटेस्ट होगा। वहीं अगर सेल्फ एम्प्लॉयड की बात करें तो उनका भी उम्र 18 से 70 तक होना चाहिए, लेकिन उनके पास आईटीआर का कॉपी होना चाहिए, तब इस कार्ड के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। इसके अलावा अगर Citibank में आपका अकाउंट है, वो चाहे करेंट हो या सेविंग, तो इन सारे दस्तावेज की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन वहीं आपको बैंक से संबंध अच्छा रखना होगा, तब ये कार्ड आपका बड़ी आसानी से बन जाएगा और तो और कम सैलरीड वाले लोग भी यहाँ अप्लाई कर पाएंगे। आइए दोस्तों अब हम इस कार्ड को अप्लाई करते हैं। अगर आप भी घर बैठे 2 से 3 स्टेप में इस कार्ड को बनवाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इस कार्ड का लिंक दिया हुआ है, वहां जाएं और लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट इस कार्ड के पेज पर पहुंचे, जहां सबसे पहले इस तरह का विजुअल आपके सामने दिख रहा होगा, जहां क्रेडिट कार्ड का कुछ टॉप्स मॉडल आपके सामने होगा, Citibank का टॉप्स मॉडल, उसमें आपके गिने चुने किसी एक कार्ड को सेलेक्ट कर लेना है। पसंदीदा कार्ड सेलेक्ट करने के बाद आपसे नेक्स्ट पेज में कॉन्टैक्ट डिटेल पूछेगा।
Father name, mother name, marital status वाला पर्सनल डिटेल्स भी पूछेगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि सिंगल नेम वर्ड वाले को दिक्कतें हो सकती है, हो सके कि उनका कार्ड रिजेक्ट भी हो सकता है। फिर आपको पैन नंबर भरना होगा। अगर आपके पास केवाईसी अवेलेबल है तो उसे भरें, वरना प्रोफेशनल डिटेल्स के साथ आगे बढ़ें। जहां आपसे सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड के बारे में पूछा जाएगा। अगर आप सैलरीड हैं तो सैलरीड को भरें और उससे आगे के प्रोसेस को पूरा करें। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड में सबसे पहले कंपनी नेम पूछेगा, डेजिग्नेशन नेम पूछेगा यानी पद का नाम पूछेगा, आपका एनुअली इनकम भी पूछेगा और इसी तरह के डिटेल्स को फुलफिल करके आपको आगे बढ़ना है। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा प्रॉब्लम एड्रेस का सामने निकल के आता है, क्योंकि Citibank सब जगह अवेलेबल नहीं हो पाता है। अगर आप चेक करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने पिन कोड को डालकर चेक कर लें, फिर इस प्रोसेस को आगे बढ़ाएं, क्योंकि ऐसे ही बेफिजूल के एड्रेस को भरने में या पिन कोड को भरने में यह कार्ड रिजेक्ट हो सकता है। इसी बीच आपसे एड्रेस प्रूफ पूछा जाएगा, लेकिन वो डॉक्यूमेंट एजेंट द्वारा लिया जाएगा। Citibank के क्रेडिट कार्ड में डॉक्यूमेंट पहले जमा नहीं करना पड़ता। फिर ये कार्ड अप्रूव्ड हो जाने के बाद इसे किस एड्रेस पर भेजना है उसे वहां फिल करें और ऑल ओवर इस कार्ड को आप सबमिट कर दें। फिर आपके सामने थैंक यू का पेज खुलकर आएगा। अभी ये पेज आया है, बाद में एजेंट आपके पास आएगा और ऑनलाइन या ऑफलाइन डॉक्यूमेंट आपसे ले जाएगा, वहीं आपकी केवाईसी कर दी जाएगी। फिर कुछ दिनों के बाद बाय पोस्ट ये कार्ड आप तक पहुंचा दिया जाएगा। जैसा कि आपने देखा कि बैंक अकाउंट का जरूरत इसमें नहीं पड़ता, यानी इस कार्ड को ओपन करवाने में या इस कार्ड को लेने में Citibank के बैंक अकाउंट का जरूरत नहीं पड़ता है। कम सैलरीड वालों के लिए भी एक रास्ता है, इस बैंक में आप फिक्स्ड डिपॉजिट का अकाउंट ओपन करवा लें। याद रहे, अच्छी डिपॉजिट अच्छा लिमिट, अच्छी डिपॉजिट रहेगी, आपका कार्ड अप्रूव्ड कर दिया जाएगा। इसके लिए आपको Citibank विजिट करना होगा। मेरे हिसाब से ये कार्ड उन लोगों के लिए बेहतर लगा जिनको हर ऑनलाइन ऑफलाइन खरीद पर बड़ी बचत करना होता है। अगर आपको ये कार्ड अच्छा लगा तो हमें कमेंट में बताएं। अगर आपके पास कोई सवाल हो इस वीडियो से रिलेटेड तो भी हमें कमेंट में बताएं, जवाब जरूर दिया जाएगा। अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। इसके अलावा इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला, ये वीडियो आपको उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।